दोस्तों, अभी के टाइम में फेसबुक क्रिएटर्स बहुत ही ज़्यादा परेशान हो रहे हैं फेसबुक पॉलिसी इशू को लेके। लेकिन मैं आपको बता दूं, हैरानी करने वाली बात यहाँ पे ये है कि कुछ क्रिएटर्स ऐसे हैं जिनके पेज पे पॉलिसी इशू लगा ही नहीं है, फिर भी वो लोग परेशान है पॉलिसी इशू को रिमूव करने में। जैसे कि आपके सामने यहाँ पे दो तस्वीर दिखाई दे रही होगी और दोनों तस्वीर के अंदर आप सभी को दिख रहा होगा कि यहाँ पे लिखा है कंटेंट monetization policy इशू और दोनों तस्वीर पे लिखा होगा, इधर भी और इधर भी। अब यहाँ पे कैसे आपको पता चलेगा कि आपका कंटेंट monetization policy यानी कि आपके पेज पे पॉलिसी इशू है या नहीं। तो चलिए अब इसको ध्यान से देखो, यहाँ पे एक तरफ यहाँ पे टिक का निशान लगा है, यानी कि ये वाला पेज पे कंटेंट monetization policy इशू नहीं है, फिर भी यहाँ पे लिखा गया है पॉलिसी इशू। इस वजह से बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो रहे हैं। लेकिन वहीं पे आपको दूसरी तरफ देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ पे लिखा है content monetization policy issue, but side में क्रॉस का निशान लगा है, यानी कि आप इसको फॉलो नहीं कर रहे हो, तो इस पे है पॉलिसी इशू लगा। चलिए दोस्तों, ये तो रहा आप सबका प्रॉब्लम, जो कि आप सभी में से बहुत सारे कंफ्यूज थे कि भैया पॉलिसी इशू है या नहीं, ये बताओ। अब यहाँ पे बात आती है कि बहुत सारे क्रिएटर्स जो पॉलिसी इशू उनके लगा है और वो लोग उस पॉलिसी इशू को रिमूव करने के लिए बहुत एरी से चोटी तक का दम लगा चुके हैं, लेकिन उनका पॉलिसी इशू नहीं हट रहा है उनकी खुद की तीन गलतियों की वजह से। तो मैं सब आप सबसे हाथ जोड़ता हूँ भाई कि ये तीनों गलतियाँ मत करो, आपका पॉलिसी इशू कभी भी रिमूव नहीं होगा, ठीक है ना। तो वो तीनों गलती मैं आपको पहले बता देता हूँ, फिर मैं आपको समझाऊंगा कि वो तीनों गलतियों को आप बार बार कर रहे हो और कैसे कर रहे हो वो भी आपको पता चलेगा। पहली गलती, आप प्रीव्यू एंड रिक्वेस्ट में पहले ही भेज देते हो। दूसरी गलती, आपको ये पता नहीं है कि आप लोग को पेज पे लाइव कब आना है, कितनी बार आना है और कितने देर के लिए आना है, लाइव में आपका चेहरा दिखाना चाहिए या फिर नहीं दिखाना चाहिए, ठीक है। और सबसे ज़्यादा बड़ी गलती आप ये करते हो कि आपने सारे वीडियोस को डिलीट कर देते हो, जिस वजह से आपका पेज आने वाले समय में ग्रो नहीं होता है, रीच डाउन हो जाता है। मुझे पता है आप में से सारे लोग ये ज़्यादातर गलतियां करते हो, अगर आप लोग करते हो तो ज़रूर कमेंट करना, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा, आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है और नॉलेजेबल वीडियो है, इससे आपको बहुत ही फायदा मिल रहा है, मुझे पता है कुछ नया सीखने को मिल रहा है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, आपके छोटे भाई का चैनल है, ठीक है ना। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो सही लग रही है ना और सच में कुछ इन्फॉर्मेटिव लग रही है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है, भाई वीडियो को लाइक कर दो। आपके लिए बना है, एक लाइक करने में आपका कुछ नहीं जाता, बट आपके एक लाइक से हमें बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिलती है, मोटिवेशन मिलती है, तभी हम आपके लिए इतने अच्छे अच्छे वीडियोस लेके आते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बढ़ते हैं आगे। पहली गलती जो आप लोग करते हो, मतलब पॉलिसी इशू आया, आप लोग क्या करते हो, रिव्यू एंड रिक्वेस्ट के ऊपर क्लिक करके भेज देते हो रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में, या फिर रिपोर्ट मार देते हो, जो कि आपको ये तो करना ही नहीं है। अब ये करने से पहले आप सबको क्या करना होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो, ये करना होता है लेकिन पहले नहीं करना होता है। जैसे कि आपके आज पेज पे रिव्यू एंड रिक्वेस्ट का ऑप्शन आपको भेजना है तो आज मत भेजो, पहले आप उन सारी वीडियोस को डिलीट करो जिस पे कॉपीराइट मैच है, ठीक है। अब ये कॉपीराइट मैच किन किन वीडियोस पे है कैसे पता चलेगा, तो आप जैसे आप सेटिंग में आते हो जैसे फेसबुक के ऊपर, तो यहाँ पे हेल्प एंड सपोर्ट का जो ऑप्शन होता है इसके ऊपर क्लिक करते हो तो यहाँ पे आपको इनबॉक्स का एक ऑप्शन आता है। इनबॉक्स में जाते हो तो यू आर अलर्ट का जो ये ऑप्शन है इसके ऊपर जैसे क्लिक करते हो तो यहाँ पे जिन जिन वीडियोस में आपका कॉपीराइट मैच है पहले उनको डिलीट कर दो, ठीक है। ये रहा। अब यहाँ पे बात आती है आपका ये कि भैया अब तो आप भेज सकते हैं ना रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में, तो अभी भी आपको नहीं भेजना है। कॉपीराइट वाले जो वीडियोस थे वो आपने डिलीट कर दिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, तीन दिन वेट करना है और इस तीन दिन में आपका कम से कम एक बार लाइव वीडियो होना चाहिए, वो भी फेस के साथ, ठीक है, ताकि जब आप तीन दिन के बाद रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजो तो आपके कुछ पुराने लाइव वीडियोस हो और पुराने लाइव वीडियोस हो तो वो आपका जो पेज होता है उसका policy issue remove कर देते हैं। क्योंकि जब हम रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजते हैं तो वो एआई सिस्टम नहीं, मतलब कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या फिर रोबोट उसको चेक नहीं करता है, वहाँ पे एक इंसान चेक करता है उस पेज को कि इस पर सच में Koy Problem तो नहीं ना है। फिर वहाँ पे चेक करता है और जब देखता है कि हाँ यहाँ पे पुरानी लाइव वीडियोस है या फिर सच में जेन्युइन तरीके से काम कर रहा है, फिर आपके जो policy issue होता है उसको remove करता है। तो ये गलती आपको कभी भी नहीं करना है कि शुरुआत में ही आपको रिक्वेस्ट एंड रिव्यू में भेज देना है, फर्स्ट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट था। और दूसरा इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत सारे लोगों का आप में से ये क्वेरीज होता है कि भैया आप तो कॉपी पेस्ट करते हो, आपके बहुत सारे पेजेस है, क्योंकि हर वीडियोज़ में हम आपके देखते हैं, जब आप बताते हो तो बहुत सारे पेजेस आपके दिखते हैं, लेकिन आप कैसे इन चीज़ों को हैंडल करते हो। तो देखो लाइव वीडियोस का जो सबसे ज़्यादा फॉर्मूला है, दूसरा नंबर जो मैंने बताया था, इसका ये है कि आप लोग जो लाइव आते हो, कई बार ऐसा करते हो दो सेकंड के लिए आते हो, कई बार आते ही नहीं हो, कई बार नहीं आते हो, क्योंकि आपका सबसे ज़्यादा क्वेरीज यही होता है कि भैया लाइव कितने देर के लिए आए, दिन में कितनी बार आए, लाइव जो है उसमें फेस दिखाना है या नहीं। तो यही चीज़ मैं बताता हूँ। देखो जो हम रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजने से तीन दिन पहले जो लाइव आते हैं या फिर उसके बाद जो लाइव आते हैं सात दिन के लिए, दस दिन कम से कम आपको लाइव आना है, ठीक है। आपका ये हो गया कि कितने दिन के लिए लाइव आना है, तो कम से कम दस दिन आना है रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजने से तीन दिन पहले, ठीक है, और रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजने के सात दिन बाद। और मैं आपको बता दूं कि रिव्यू एंड रिक्वेस्ट में भेजने के बाद चौदह दिन के अंदर आपके पेज का होता है, ये नहीं कि आज भेजा तो आज ही हो गया, चौदह दिन के अंदर कभी भी हो सकता है, दो घंटे में हो सकता है, या फिर दो दिन में हो जाता है, या फिर पाँच दिन में हो जाता है। जैसा आपका पेज साफ सुथरा होगा उस हिसाब से वो लोग जल्दी ठीक कर देते हैं, या फिर जब उनके पास टाइम होता है वो पेजेस को चेक करते रहते हैं, ठीक है। तो आपको दस दिन लाइव आना है। दूसरा नंबर, आपको फेस अगर दिन में तीन बार आपको लाइव आना है, कम से कम तीन बार आपको लाइव आना है, दो मिनट या फिर एक मिनट के लिए, या फिर आप एक मिनट से तो ऊपर ही आओ, ठीक है। तीन बार लाइव आना है और कम से कम एक मिनट तक आना है। ये तो रह गया कि आपका लाइव कितने दिन तक आना है, तो दस दिन तक। कितने मिनट के लिए आना है, तो कम से कम एक मिनट के ऊपर आना है। और फेस कितनी बार दिखाना है, फिर फेस दिखाना है या नहीं, तो फेस आपको एक बार जरूर दिखाना है, तीन बार जब लाइव आते हो तो, ठीक है।
अब इससे क्या होता है कि आपके वीडियोस पे जितना ज़्यादा लाइव होता है तो वो लोग आपके पेज को जेन्युइन समझते हैं, ओरिजिनल समझते हैं। इस वजह से आपके वीडियोस को जल्दी, पेज को जल्दी से जल्दी आपके ग्रीन कर देते हैं, यानी कि पॉलिसी इशू को रिमूव कर देते हैं, ठीक है। अब रहा बात यहाँ पे तीसरा नंबर कि क्या सारे वीडियोस को डिलीट करने होते हैं, तो मैंने फर्स्ट पार्ट में ही बोला कि आप उन्हीं वीडियोस को डिलीट करो जो आपके कॉपीराइट होता है, मतलब जिस पे कॉपीराइट मैच होता है। जैसे कि मैंने बोला फर्स्ट में क्यूआर अलर्ट में जाके आप डिलीट कर सकते हो, लेकिन आप सारे वीडियोस को डिलीट कर देते हो, आप में से सौ में से नब्बे परसेंट क्रिएटर्स भाई डिलीट कर देते हो। हाथ जोड़ता हूँ कि सारे वीडियोस को मत डिलीट किया करो, जिस पे कॉपीराइट मैच हो रहा है उन्हीं वीडियोस को डिलीट किया करो, तो आपका पेज जो है कि सेफ रहेगा। क्योंकि पुराने वीडियोस पे जब व्यूज़ आते रहता है तो पेज का जो रीच है, ग्रोथ है, वो बना रहता है। और अचानक से आप सारी वीडियोस को डिलीट कर देते हो, व्यूज़ आना बंद हो जाता है, तो पेज का रीच एकदम फ्लैट हो जाता है, डाउन में आ जाता है, पूरा नीचे आ जाता है ग्राफ, जिस वजह से आगे चल के जब वीडियोस भी बोलते डालते हो तो ज़्यादा न्यू लोगों तक रिकमेंड नहीं करता है, वो आपके फॉलोअर्स के पास ही भेजता है। इस वजह से आपके पेज का रीच डाउन हो जाता है। तो ये तो रहा आपके पेज का बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट, जो कि आप अपने पॉलिसी इशू को कैसे रिमूव कर सकते हो। मुझे पता है कि इससे आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिली है। हेल्प मिली है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखना दोस्तों।